हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम ड्राइंग करेंगे Bhuli Art के लिए, ठीक है। तो ये देखो, ये मेरा ए फोर पेपर है। आप इसमें मार्जिन देना है आपको तो आप दे सकते हो, ठीक है। मार्जिन दोगे अगर आप वन सेंटीमीटर का दोगे, देखो जैसे मैंने इसमें दे के रखा हुआ है ऑलरेडी वन सेंटीमीटर, ठीक है। अब वन सेंटीमीटर के बाद आप क्या करेंगे, आप वहाँ से, सॉरी, ठीक है, वन सेंटीमीटर के बाद आप टू इंचेस, ठीक है, टू इंचेस आप स्पेस छोड़ेंगे और यहाँ पे आप एक ओवल बनाओगे, ठीक है। आपको ओवल नहीं बनता तो आप सर्कल भी बना सकते हो, बट ओवल आप बनाओगे तो बहुत अच्छा है। ओवल के लिए आपको क्या करना होता है, देखो मैं आपको रफ में बताती हूँ। आपको क्या करना है, एक लाइन ऐसे लो, एक लाइन ऐसे लो, थोड़ा लंबा, ठीक है, और उसको बाद उसको ऐसे फ्री हैंड, ठीक है। ये परफेक्ट तरीका होता है ओवल बनाने के लिए। तो अगर आपको जितना ओवल मैंने बनाया है, इसके लिए अगर आपको करना है, देखो जो मेरा ओवल है, इसका लेंथ मैंने ले रखा है नाइन सेंटीमीटर, ठीक है, ऐसे नाइन एंड ऐसे ये आ रहा है सेवन, ये वाला, ठीक है। अब आपको इसको बस ऐसे, जैसे मैंने आपको बताया, ऐसे फ्री हैंड से, ओके, ऐसे करके आपको ये, ठीक है, ये राउंड नहीं है, ठीक है, ओ शेप है ये। थोड़ा सा इसको आप बाद में और ठीक भी कर सकते हो शेप, ठीक है। ये आपका ओवल बन गया। अब आपको क्या करना है, देखो ये हो गया। अब यहाँ पे अपन क्या करेंगे, एक लाइन बनाएंगे, ठीक है, सेंटर पे डबल लाइन, थोड़ा सा मोटा भी ले सकते हो आप। आप इसको आप इसको हाफ इंच ले सकते हो, ठीक है, इतना हो गया। अब ये जो है सेंटर पार्ट, ये कितना लेंगे हम, हमारे को ये लेना है तो आप यहाँ पे रखो, देखो है ना, सेंटर पे रखा जैसे, टू पॉइंट फाइव पे रखा है मैंने, तो एक इधर मार्क लगा दिया और एक ही इधर मार्क लगा दिया, क्योंकि मुझे ये डिस्टेंस चाहिए फाइव सेंटीमीटर। अब आपने इसको ऐसे लिया और अब इसमें कुछ मेजरमेंट की ज़रूरत नहीं है, ये आपका जैसे भी आ रहा है ये ऐसे आ गया, ठीक है। ये हो गया सेंटर। अब हमको इसका चुन्नी देना है। अब आप क्या करोगे, यहाँ से देखो आपका वन फिंगर ले लो, ठीक है। वन फिंगर के ऊपर अपन ने ये मार्क किया। अब ये यहाँ से आएगा, यहाँ से आएगा और ये ऐसे क्लोज कर दो यहाँ। ये देखो अब आप, ये अब मेरा यहाँ से मैंने इसका जो दुपट्टा था ऐसे लिया, ठीक है। ये कितना डिस्टेंस आ रहा है, ये अगर आप बिल्कुल एज से देखो तो ये फिफ्टीन सेंटीमीटर आ रहा है, ठीक है। इसमें कुछ ज़रूरत नहीं है हमको मेजरमेंट करने की। अब एक ये लाइन हो गया, अब ये ऐसे ले लो और ये जो थर्ड आ रही है, ठीक है, थर्ड अपन ऐसे ले लेंगे, हो गया। ऐसे ही आपको यहाँ पार्टीशन देना है, ये वन और ये आ गया टू, इतना हो गया। अब आपको क्या करना है, ये यहाँ पे एक इनका नेकलेस होता है, आ, ये हम बना रहे हैं उत्तराखंड का जो आ, वो होता है, ये आर्ट जो है उत्तराखंड की दो लड़कियों ने स्टार्ट किया था। तो ये हम उत्तराखंड का ही ड्रेस ले रहे हैं। तो अब ये क्या हो गया, एक नेकलेस आ गया, ठीक है। इसके बाद ये जो मैं बना रही हूँ ये आप बाद में पेंट के बाद ब्लैक कलर से कर सकते हो, इजी रहेगा वो आपको। अब ये क्या हो गया, ये डबल लाइन, ओके। ये सेंटर के अंदर एक बड़ा सर्कल, उसके बाद आप काउंट करके ले लोगे, साइड में सर्कल छोटा होता जाएगा। अब थ्री इधर लिया तो ऐसे ही वन टू थ्री, ठीक है। ऐसा कुछ वो नहीं है, बट थोड़ा सिमेट्री दिखता है इसीलिए, अदरवाइज़ आपको जितना स्पेस आ रहा है आप उतना लो। इतना आ गया। अब एक नेकलेस मैंने और डाला है यहाँ पे, ये हो गया डबल लाइन, ठीक है। इतना करने के बाद अब आप देखो ये यहाँ पे, ये यहाँ सेंटर से लिया और ये यहाँ तक आप बाल ले आओगे, हो गया।
ठीक है। अब हमको क्या करना है, ये जो नोज़ दिख रहा है ये इसी को अपन ऐसे ले लेंगे, ये यहाँ पे, ओके, ये यहाँ पे एंड देन ये यहाँ पे। आईब्रोज जो होता है इनका स्ट्रेट है, ये ज़्यादा इसमें कर्व्स नहीं है, ये ऐसे आएगा, ठीक है। इसी के लाइन के ऊपर ही बना दिया मैंने। और ये आईज़ जो हैं बड़े बड़े आईज़ होते हैं ये ऐसे, ठीक है। ये यहाँ पे आप बिंदी बनाओगे। अब ऐसे यहाँ पे लिप्स देंगे हम। लिप्स को बनाने का देखो सबसे इजी तरीका क्या होता है, ये देखो ये आपकी आईज आ गए है ना, ओके। अब ये देखो आपने क्या करना है, जहाँ पे ये आपके आईज दोनों शुरू होते हैं, ये, ये अपन ने इतना लंबा लाइन ले लिया, ठीक है। इस लाइन के ऊपर ये हमने ऐसे किया, ठीक है, और ये यहाँ नीचे ऐसे किया और दोनों को एंड में थोड़ा सा लंबा कर दिया ऐसे, तो ये आपका स्माइलिंग वाला आ जाएगा, ठीक है। वन कंप्लीट करेंगे तो अब आपको दिखेगा। तो अब ये हमारा फेस ड्राइंग भी हो गया, ठीक है। इतना अब आप करके रखो, ये देखो कंप्लीट, इतना आप लोग करके रखो। नेक्स्ट मैं आपको प्री प्रिपरेशन भी भेज रही हूँ, ठीक है।